Good morning guys, welcome to banking English maniac. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं इस हफ्ते के कुछ इंपॉर्टेंट idioms और फ्रेजेस जो द हिंदू आर्टिकल में आए हुए थे। तो आज का पहला इडियम है spill over. Spill over means होता है something that is too large या क्षमता से अधिक हो जाने को बोलना बोला जाता है स्पिल ओवर। ये फिर कुछ भी हो सकता है, ये आपका स्ट्रेस हो सकता है, एंग्जाइटी हो सकती है, या किसी चीज़ के फैल जाने को बोला जाता है स्पिल ओवर। ठीक है, जैसे ये गिलास है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, आ, तो क्या किया है उसने, she filled the glass so full that the, ये कोल्ड ड्रिंक है या कॉफ़ी है, कॉफ़ी स्पिल ओवर। तो जो है उसने उस गिलास को इस तरीके से भरा कि वो जो कॉफ़ी है वो ज़रूरत से ज़्यादा हो गई उसमें और वो बाहर फैलने लग गई। ठीक है, तो ये होता है स्पिल ओवर। हाँ, या इमोशंस भी होता है, जैसे हर इमोशंस सडनली स्पिल्ड ओवर, जो उसका इमोशन था वो अचानक से बहुत ज़्यादा हो गया और वो बाहर निकलने लग गया। ठीक है, तो ये भी होता है स्पिल ओवर। आप एंग्जाइटी देख लो, स्ट्रेस देख लो, the effects of stress at work can spill over into home life, इस तरीके से भी आप इसको यूज कर सकते हैं। तो ये होता है स्पिल ओवर। यहाँ पे एग्जांपल लिखा हुआ मैंने, I try not to let my work spill over into my life outside the office. मैं कोशिश करता हूँ कि ऑफिस के बाहर अपने काम को अपने जीवन पर हावी ना होने दूँ। ठीक है, तो ये हो जाएगा इसका मतलब। अगली ईडियम है night owl. Night owl means क्या होता है, जो देर रात तक जागता है, देर रात तक जागने वाले को बोला जाता है night owl. One who stays late at night या देर रात तक जागने वाला, ये होता है नाइट आउल। एग्जाम्पल इसका, the late night parties make the hotel a haven for night owls. देर रात तक चलने वाली जो पार्टीज थी उन्होंने रात तक देर रात तक जागने वालों के लिए होटल को क्या बना दिया, हेवन बना दिया। ठीक है, तो ये हो जाएगा इसका मतलब। कुछ लोग होते हैं जो देर रात तक जागना ज़्यादा प्रेफर करते हैं, ज़्यादातर स्टूडेंट वो सुबह का भरोसा नहीं करते हैं, सुबह नींद खुले ना खुले तो रात को ही पढ़ते हैं वो, फिर बारह हो एक हो, इस तरीके से जब आप पढ़ोगे तो सुबह की टेंशन नहीं रहेगी कि सुबह उठे ना उठे अब। ठीक है, तो रात को ही अपना कार्य फिनिश कर दिया करो। तो ये होता है नाइट आउल। अगले बढ़ते हैं आगे। अगली फ्रेज है beaver away. Beaver away means क्या होता है, वर्क हार्ड, कठिन श्रम करने वाले को बोला जाता है बीवर अवे। जैसे आपको इमेज में दिख रहा होगा ये जानवर है, इसका नाम बीवर है। तो ये क्या है, काफ़ी हार्ड वर्क करता है, ये बड़ी बड़ी जो लकड़ियाँ होती है उसे भी अपने दांतों से काट कर बिल्कुल अलग कर देता है। तो कितना कठिन श्रम करता है ये, अपने छोटे छोटे दांतों से भी इतनी बड़ी लकड़ी को ऐसे ही काट देता है। तो ये होता है बीवर अवे, कठिन परिश्रम करने वाले को बोला जाता है बीवर अवे।
He has been beavering away at that project for months. वो उस प्रोजेक्ट पर काफ़ी टाइम से कठिन परिश्रम कर रहा है। ठीक है, तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। अगली फ्रेज है on tenter hooks. On tenter hooks means क्या होता है? इन सस्पेंस, कंफ्यूजन, एंग्जाइटी या फिर उलझन को बोला जाता है ऑन टेंटर हुक्स। यहाँ पे इमेज में दिख रहा होगा आपको, ये जो टेंट है, ठीक है, इसके ऊपर जो ये टेंट हुक्स है, इसको इससे जो है जो टेंट होता है उसको टाइट किया जाता है। इससे क्या हो जाता है, जो टेंट होता है वो काफ़ी स्ट्रेस आ जाता है उसमें और उसमें टेंशन आ जाती है। ठीक है, मतलब उसमें तनाव आ जाता है। ठीक है, जिससे क्या हो जाता है, टेंट बिल्कुल खुल जाता है। तो ये होता है टेंटर हुक्स। यहाँ से ईडियम निकली है कि जब कोई चीज़ आपके माइंड में अगर इस तरीके का आ जाए, इस तरीके का स्ट्रेस आ जाए, इस तरीके की टेंशन आ जाए, तो क्या हो जाएगा, ये आप उलझन में पड़ जाओगे, सस्पेंस हो जाएगा, एंग्जाइटी आ जाएगी आपके अंदर। तो ये यहाँ से बना हुआ है एक फ्रेज ऑन टेंटर हुक्स। मतलब क्या होता है, जब आपके दिमाग में सस्पेंस भी हो, कन्फ्यूजन भी हो, टेंशन भी हो, एंग्जाइटी भी हो, बहुत सारी चीज़ों का उलझन हो, तो ये होता है टेंटर हुक्स। जैसे एग्जांपल है इसका, I have been I have been on tenter hooks all week waiting for the results. मैं रिजल्ट की इंतज़ार में पूरे हफ्ते काफ़ी उलझन में रहा, काफ़ी ज़्यादा टेंशन में रहा। ठीक है, तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। तो बढ़ते हैं आगे। अगली फ्रेज है wreak havoc. Wreak havoc means क्या होता है? टू कॉज ग्रेट डैमेज या तबाही को बोला जाता है रैक हैवोक। ठीक है, जैसे इमेज में दिख रहा होगा, यहाँ पे क्या हुआ है, कुछ तूफान आया है या कुछ नुकसान हुआ है, जिस वजह से क्या क्या हुआ है, यहाँ पे तबाही मच गई। ठीक है, तो ये होता है रैक हैवोक। एग्जाम्पल इसका, a powerful tornado wreaked havoc on the small village. एक जो पावरफुल, बहुत ही जो शक्तिशाली टोर्नाडो आया था, टोर्नाडो मीन्स क्या होता है, चक्रवात या तूफान को बोला जाता है टोर्नाडो। तो उसने जो है, जो छोटा सा विलेज था उसको क्या कर दिया, तबाह कर दिया। ठीक है, तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। अगली फ्रेज देखते हैं। अगली फ्रेज है, अगली इडियम है इन कोल्ड ब्लड। इसका मतलब क्या होता है, a murder done with intention. जब कोई किसी की निर्मम हत्या कर दे उसे बोला जाता है in cold blood. Cold blood मतलब आप समझ गए होंगे, जो काफ़ी ज़्यादा कैसा हो, निर्मम टाइप का हो, उसके अंदर कोई ब्लड नहीं है, मतलब क्या है वो रोबोट टाइप का है जिसके अंदर कोई इमोशन नहीं है, इमोशन लेस है, तो ये होता है कोल्ड ब्लड। तो यहाँ से ईडियम बनी है, जब कोई इंसान किसी की हत्या कर दे, क्योंकि वो फिर कोल्ड ब्लड होगा, उसके अंदर कोई इमोशन नहीं है, वो हत्या करने में हिचकिचाएगा नहीं। ठीक है, तो ये ईडियम यहाँ से निकली हुई है। जैसे एग्जांपल है इसका, unarmed civilians were shot in cold blood by the terrorist. जो निहत्थे सिविलियन थे उनको, उनकी निर्मम हत्या कर दी गई टेररिस्ट के द्वारा। ठीक है, तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। बढ़ते हैं आगे। अगली फ्रेज है bump up. Bump up means क्या होता है, जब आपका लेवल या किसी चीज़ में बढ़ोतरी होती है या इंक्रीज होता है किसी चीज़ में, वो होता है bump up. Increase, move to a higher level या फिर स्टेटस, ठीक है। इसमें जब इंक्रीज इंक्रीमेंट होता है या किसी चीज़ के बढ़ने को बोला जाता है बम्प अप। इमेज में दिख रहा होगा ये भी क्या है, ये जो बम्प है इसका ये क्या हो गया, यहाँ पे बम्प अप क्या होता है, बम्प मीन्स क्या होता है, गुमड़े को बोलते हैं। जो ये इमेज में दिख रहा होगा ये क्या गुमड़ा है, ये बड़ा हो गया है। जब बॉडी पर इस तरीके से आगे बढ़ जाता है, यहाँ पे थोड़ी सी चोट लगी और अचानक से क्या हो गया, बड़ा हो गया, तो ये होता है बम्प अप, ठीक है। जैसे एग्जांपल है इसका, they finally agreed to bump up her salary, वे फाइनली राजी हो गए उसकी सैलरी को बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो ये इस तरीके से हम इसको यूज करते हैं बम्प अप को, और इसको हम प्रमोशन के लिए भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे he was writer for nine years, now he was bumped up to editor. पहले जो है वो क्या था, नौ साल तक क्या रहा, वो एडिटर रहा, अब उसको जो है प्रमोशन मिल गया है, अब वो एडिटर बन चुका है। तो इस तरीके से हम बम्प अप को यूज करते हैं। अगली भी ईडियम है at the helm. At the helm होता है in charge of an organisation, जो किसी ऑर्गेनाइजेशन का प्रमुख होता है, लीडर होता है, या किसी बड़े के राज्य का भी जो प्रमुख होता है वो भी क्या होता है, एट द हेल्म होता है। किसी संगठन या व्यक्ति समूह का प्रमुख वो होता है एट द हेल्म. जैसे इस वक्त इस वक्त हमारी जो गवर्नमेंट है, इसका जो एट एट द हेल्म किसके पास है, वो है नरेंद्र मोदी जी। तो जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं उनके पास क्या है, at the helm of our country, ठीक है। जैसे एग्जांपल है इसका, with Steve at the helm Apple was bound to prosper. Steve के पास बागडोर होने से या स्टीव के प्रमुख हो जाने से जो एप्पल था उसका प्रॉस्पर होना, उसका समृद्ध होना लाजमी था, ठीक है। वो बाउंड टू हैपन था, वो होना ही था, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। बढ़ते हैं आगे। अगली इडियम है फ्रॉम डॉन टू डस्क। इसका मतलब क्या होता है, सुबह से शाम तक। जैसे इधर इमेज में दिख रहा होगा, जब सुबह की धूप पड़ती है उसे बोला जाता है डॉन, और जब शाम को धूप छिपती है तो शाम को क्या बोला जाता है, डस्क, ठीक है। तो ये यहाँ से निकला है फ्रॉम डॉन टू डस्क, इसका मतलब from early to morning, from early morning to night, सुबह से शाम तक जब कोई चीज़ होती है उसे बोला जाता है फ्रॉम डॉन टू डस्क। जैसे एग्जांपल है इसका, I have to work from dawn to dusk on the farm, मुझे फार्म पर सुबह से शाम तक काम करना पड़ता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं आगे। अगली फ्रेज है cut corners. Cut corners means क्या होता है, to do something badly और चीपली, लापरवाही से किया गया कार्य को बोला जाता है कट कॉर्नर्स। कई लोग क्या होते हैं, बिल्कुल शॉर्टकट करने, शॉर्टकट लेने की कोशिश करते हैं, लेकिन उससे क्या हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो जाता है, ठीक है। तो शॉर्टकट हमेशा क्या होता है, नुकसानदायक होता है, लापरवाही से किया गया कार्य होता है।
तो जल्दबाजी में जो भी कार्य होता है वो क्या होता है, नुकसानदायक होता है। तो यहाँ से ईडियम निकली है कट कॉर्नर्स, मतलब क्या होता है, लापरवाही से किया गया कार्य। जैसे इधर इमेज में दिख रहा होगा, यहाँ पे क्या है, कटिंग कॉर्नर है, यहाँ पे काफ़ी लापरवाही की गई, वो काम छोड़ दिया और जल्दी जल्दी निकलने में ऊपर निकल गया, ठीक है। तो ये होता है। जैसे एग्जाम्पल है इसका, they really cut corners when they built this bathroom. उन्होंने जो है काफ़ी लापरवाही की जब उन्होंने ये कार्य, ये बाथरूम बनाया, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद। If you like the video please like and subscribe the channel.